मैं हूं आपके साथ Shailendra Pandey. ईश्वर की कृपा प्राप्त करने के लिए, अपनी समस्याओं को दूर करने के लिए हम अक्सर पूजा उपासना करते हैं और भारत में जब भी पूजा उपासना की बात होती है, हिंदू परंपरा में जब भी पूजा उपासना की बात होती है, पहले नंबर पर स्थान आता है हनुमान चालीसा का। यानी कोई कोई पूजा करता हो या ना करता हो, हनुमान चालीसा का पाठ लगभग हर घर में रोज होता ही होता है। हनुमान चालीसा बड़ी चमत्कारी स्तुति है, बड़ी चमत्कारी पुस्तक है। इसका पूरा मामला क्या है, इसके चमत्कारी प्रयोग क्या हैं, आज इस विषय पर बात करेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि चालीसा है क्या और इसका महत्व क्या है। देखिए, भक्त द्वारा अपने भगवान की या अपने इष्ट की जो स्तुति है, जिससे भगवान प्रसन्न हो जाएं और समस्याओं का निवारण हो जाए, ये सरल भाषा में जो प्रार्थना की जाती है इसे चालीसा कहते हैं। इसको चालीसा इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें 40 पंक्तियां होती हैं, 40 लाइन होती हैं। सरल भाषा में लिखा होने की वजह से इसको आसानी से पढ़ा जा सकता है, इसीलिए ये जनता में काफी लोकप्रिय हुई और चालीसा लिखना शुरू हो गया। चालीसा की जो 40 लाइनें हैं उसमें अलग-अलग लाइन का अलग-अलग महत्व होता है और उनका विशेष समस्याओं में विशेष प्रयोग भी होता है। तुलसीदास जी द्वारा लिखी गई हनुमान चालीसा सर्वाधिक शक्तिशाली और लोकप्रिय मानी जाती है। वैसे तो हर भगवान की चालीसा है, लेकिन जो बात हनुमान चालीसा में है, जो तुलसीदास जी महाराज ने लिख दी है, वो बात किसी और चालीसा में नहीं है। अब ये जानते हैं कि हनुमान चालीसा पढ़ी कैसे जाए, इसका प्रयोग कैसे किया जाए। हनुमान जी और उनके इष्ट भगवान राम के चित्र की स्थापना करें। इसके बाद उनके सामने जल से भरा पात्र रखें, एक लोटे में या साफ गिलास में शुद्ध जल भर के रख लें। कम से कम 3 बार से लेकर 108 बार तक चालीसा का पाठ आप कर सकते हैं। पाठ के कम से कम 5 मिनट के बाद उस जल को प्रसाद की तरह ग्रहण करें और ये प्रयास करें कि चालीसा पढ़ने का जो समय है वो रोज एक ही समय हो। ऐसा नहीं कि आज रात में पढ़े, कल दिन में पढ़े, एक समय इसका निश्चित कर लें। अलग-अलग स्थितियों में आप यात्रा के दौरान भी चालीसा पढ़ सकते हैं, अगर यात्रा में है, मजबूरी है, या सोते समय भी चालीसा का पाठ किया जा सकता है। अब जानते हैं कि चालीसा के प्रयोग के नियम क्या हैं और चालीसा के प्रयोग की सावधानियां क्या हैं।
देखिए, हनुमान चालीसा में से कोई भी एक लाइन आप उठा लीजिए, जैसी आपकी जरूरत हो, जैसी आपकी आवश्यकता हो, एक पंक्ति उठा लें। रोज सवेरे तुलसी की माला से उस लाइन का, उस पंक्ति का मंत्र की तरह जप करें। 3 से लेके 11 माला आप जप सकते हैं। जितने समय तक आप ये प्रयोग कर रहे हैं, अपने खान-पान में और अपने आचरण में शुद्धता बनाए रखें। अगर आप चाहें तो पीले कागज पर उस लाइन को लाल कलम से लिख करके अपने पास रख सकते हैं। अब हनुमान चालीसा के अचूक पंक्तियों को जानते हैं, जिसका पाठ करके, उन लाइनों का पाठ करके आप अपनी मनोकामनाओं को पूरा कर सकते हैं। अगर आप विद्या, बुद्धि और एकाग्रता बढ़ाना चाहते हैं तो क्या करेंगे? जो पंक्ति पढ़ेंगे वो देखिए स्क्रीन पर। पंक्ति है, बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिरो पवन कुमार, बल बुद्धि विद्या देहि मोहि हरहु कलेस विकार। इस पंक्ति को रोज सवेरे 108 बार भी अगर नियमित रूप से पढ़ा जाए तो विद्या, बुद्धि, ज्ञान का फायदा जरूर होता है। स्वास्थ्य की समस्याएं अगर परेशान कर रही हैं तो कौन सी पंक्ति पढ़ेंगे? लाय संजीवन लखन जियाए, श्री रघुबीर हरसि उर लाए। इस पंक्ति का पाठ करने से स्वास्थ्य संबंधी जो बाधाएं हैं वो दूर होनी शुरू हो जाती हैं। अगर आपके रिश्तों में दिक्कत आ रही है, संबंधों में दिक्कत आ रही है, तो इसकी मजबूती के लिए क्या करेंगे? रघुपति कीन्ही बहुत बड़ाई, तुम मम प्रिय भरतहि सम भाई। इस पंक्ति का पाठ करने से निश्चित रूप से रिश्तों की मुश्किल दूर हो जाती है। दुर्घटनाओं से, क्रोध से और स्वास्थ्य की समस्याओं से बचने के लिए क्या पढ़ेंगे? नासै रोग हरै सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा। इस पंक्ति का पाठ करने से क्रोध शांत होता है, दुर्घटनाओं से, स्वास्थ्य की समस्याओं से रक्षा होती है। अगर आप चाहते हैं कि आप जीवन में सही रास्ते पे चलें, गलत संगति से, गलत लोगों से बचे रहें, तो क्या पढ़ेंगे? महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी। आप अपने बच्चों के लिए, अपने परिवार के किसी व्यक्ति के लिए भी पढ़ सकते हैं जो गलत रास्ते पर चला गया हो या जाने वाला हो। ऐसे बच्चों को बचाने के लिए, लोगों को बचाने के लिए भी इस पंक्ति का पाठ किया जा सकता है। जीवन में बहुत बार ऐसा होता है कि सारे रास्ते बंद हो जाते हैं, समस्या काफी गंभीर हो जाती है। ऐसी दशा में कौन सी पंक्ति पढ़ेंगे? दुर्गम काज जगत के जेते, सुगम अनुग्रह तुम्हरे तेते। इस पंक्ति का पाठ करने से रुके हुए काम पूरे होते हैं और जीवन में जो रुकावट आ गई है वो दूर हो जाती है।
भय और मानसिक अवसाद से बचने के लिए क्या करेंगे? भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। इस पंक्ति का पाठ करने से जो डर की वृत्ति है, जो फियर साइकोसिस है, वो दूर होना शुरू हो जाता है। घर के वास्तु दोष दूर करने के लिए क्या करेंगे? पवन तनय संकट हरन मंगल मूर्ति रूप, राम लखन सीता सहित हृदय बसहु सुरभूप। इस पंक्ति का जब पाठ करें तो सामने एक लोटे में जल भर के रख लें और जब पंक्ति का पाठ कर लें तो उसके पांच मिनट के बाद इस जल को घर के कोने-कोने में छिड़कें। घर की निगेटिव एनर्जी दूर होगी, घर के जो वास्तु की समस्या है उसमें सुधार होगा।